हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। तो दोस्तों, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं आराधना मिश्रा आप सभी का स्वागत करती हूं आपके इस चैनल Aradhana food flavour में। तो फ्रेंड्स, आज की जो हमारी रेसिपी है वो Bhandare wale Aalu को Lekar के है, जिसे हम लोग कहीं भंडारे पे जाते हैं देखते हैं तो जो Aalu ki sabji बनती है वो काफ़ी टेस्टी बनती है और उसे हम किस तरह से चट करके खा जाते हैं। तो हम सेम प्रोसेस से आज बनाने वाले हैं जिस तरह से हलवाई लोग बनाते हैं भंडारे में। तो सबसे पहले हमने क्या किया है, यहाँ पे आलू को उबाल करके ठंडा कर लिया है। अब हम इसको छील लेंगे। तो सारे आलू का हम छिलका उतार लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पे हमने सारे आलूओं को टकला कर लिया है, <laughs> मेरा मतलब है कि छील लिया है जितना हमें चाहिए सब्जी के लिए। और ये देखिए, इस रेसिपी के लिए अक्सर फ्रेंड्स हो सके तो छोटे आलू का ही प्रयोग करें, बहुत अच्छा रहता है। और इसके बाद हम मसाले तैयार करेंगे। तो सेम हम मसाले तैयार करने वाले हैं बिल्कुल halwai style. तो हम सबसे पहले ले लेंगे adrak, hari mirch ले लेंगे स्वाद के अनुसार, जितना तीखा आप पसंद करते हैं उस हिसाब से। तो आपने देखा होगा कि जो भंडारे वाली आलू मिलती है वो कितनी तीखी, चटपटी, स्वादिष्ट होती है, स्वाद तो भूलना मुश्किल हो जाता है। तो इस तरह से हमने adrak और हरी मिर्च को काट लिया है। हम टमाटर को भी काट लेंगे। तो यहाँ पे हमने 2 टमाटर लिया था। 1 चम्मच हम डाल देंगे इसमें जीरा। और सब्जी को नेक्स्ट लेवल पे पहुँचाने के लिए हम यहाँ पे इसमें एक्स्ट्रा ऐड कर रहे हैं नारियल। तो ये सूखा नारियल है, आप फ्रेश नारियल भी ले सकते हैं। और कुछ मूंगफली के दाने। इससे फ्रेंड्स क्या है कि जो हमारी सब्जी है ना बहुत ही नेक्स्ट लेवल पे बन के जाएगी। तो इस तरह से हमने इसे पीस लिया है बगैर पानी डाले। अब यहाँ पे हमने क्या करना है फ्रेंड्स, सबसे इम्पॉर्टेंट, 2 चम्मच घी ले लेंगे हम कढ़ाई में। घी जब गर्म हो जाएगा तो यहाँ पे हम डाल देंगे 30 से 40 किशमिश के दाने। इसको हम अच्छे से घी में फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इसे घी में फ्राई करने से क्या होगा ना कि बहुत ही अमेजिंग सा फ्लेवर आएगा सब्जी में। तो इसे आप इस तरह से रोस्ट कर लें। तो यहाँ पे जो है किशमिश हमारी अच्छे से भुन चुकी है। अब इसे हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं। और ये देखिए कितना प्यारा सा ये भुना हुआ लग रहा है किशमिश। तो वापस से उसी कढ़ाई में हम डाल देंगे सरसों का तेल और हींग। हींग जरूर डालें। इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे पंचफोरन। पंचफोरन के बाद इसमें हमारा जाएगा 2 तेज पत्ता। तेज पत्ते को अच्छे से हम तेल में चटकने देंगे। एक हरी मिर्च हम डाल देंगे लुक के लिए, क्योंकि इससे पहले हमने हरी मिर्च का प्रयोग खूब सारा किया था। तो हम थोड़ा सा सब्जी का लुक बढ़ाने के लिए 1 या 2 हरी मिर्च को आधा आधा काट के डाल देंगे। इसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे पिसा हुआ मसाला, जो हमने मसाले पीस के रखे थे, टमाटर, adrak, मिर्ची, वो सब। और इसे चलाते हुए हम फ्रेंड्स भून लेंगे। तो आप चाहें तो इसे ढक दीजिए, थोड़ा जल्दी से मसाला का कच्चापन निकल जाएगा। तो इस तरह से हम इसे ढक देते हैं।
और थोड़ी देर बाद हम इसे उठा के चेक करेंगे तो मसाला जो है अच्छे से भून रहा है, इसका आधा पानी जो है सूख चुका है। तो अब इसे हम चला लेंगे और इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे मिर्च मसाले। तो सबसे पहले हम यहाँ पे डाल देंगे रेड चिल्ली पाउडर कलर के लिए, क्योंकि मिर्ची का प्रयोग तो हमने पहले ही किया था। 1 चम्मच किचन किंग मसाला, 1 चम्मच हल्दी पाउडर, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। और इसी के साथ फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे 1 चम्मच चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप यहाँ पे आमचूर पाउडर का भी प्रयोग कर सकते हैं खट्टापन लाने के लिए सब्जी में, क्योंकि भंडारे वाले आलू में हमने देखा है एक अजीब सा खट्टापन लिए सब्जी बन के तैयार होता है। और जो किशमिश हमने फ्राई करके रखा था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको चलाते हुए मिक्स करेंगे। तो मसाले भूनने में अगर आपको दिक्कत हो, लगे कि थोड़ा सा ये जल रहा है, तो आप थोड़ा सा इसमें पानी और ऐड कर दें और इस तरह से आप इसे अच्छे से चलाते हुए तब तक भुनें जब तक कि मसाले तेल ना छोड़ने लगे और इसमें से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। तो यहाँ पे मसाले हमारे भुन चुके हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे हम पानी। तो यहाँ पे हमने 1 गिलास पानी का यूज किया हुआ है। आप जितनी मोटी पतली ग्रेवी चाहते हैं उतना आप पानी डाल दें और इस तरह से हम इसे चलाते हुए पहले मिक्स करेंगे और इसे ढक देंगे। ढकने से क्या होगा फ्रेंड्स कि बहुत जल्दी पक जाएगा। तो यहाँ पे पानी हमारा अच्छे से पक चुका है। अब इसे हम खोल लेते हैं और इस तरह से हम चला लेंगे। सारे मसाले अच्छे से पानी में उबल चुके हैं। तो अपने हमने जो आलू उबाल के रखा तो वो आलू को हम ले लेंगे और इस तरह से हम आलू को तोड़ तोड़ के डालेंगे, क्योंकि हमने देखा है अक्सर भंडारे में आलू को तोड़ के ही डाला जाता है। तो इस तरह से हम सारे आलूओं को तोड़ के डाल देंगे। और फ्रेंड्स ऐसा माना जाता है कि आलू के बगैर तो सारी सब्जी ही अधूरी है, तो आलू तो इम्पॉर्टेंट ही इम्पॉर्टेंट होता है और हर किसी का पसंद होता है। इसके बाद हमने यहाँ पे ले लिया 1 चम्मच कसूरी मेथी, इसे भी इस तरह से क्रश करके हम डाल देंगे। इससे जो सब्जी का टेस्ट है 4 गुना बढ़ जाएगा, बहुत टेस्टी बनता है। तो इस तरह से ये हमारा आलू जो है अच्छे से मसाले में मिक्स हो चुका है। कसूरी मेथी को भी हमने फेंट लिया था। अब हम इसे ढक के पका लेंगे 1 मिनट तक। और यहाँ पे ये देखिए, ये हमारी एकदम बिल्कुल भंडारे वाली आलू की ग्रेवी बन के तैयार है। और इस तरह से आप बनाएं फ्रेंड्स, यकीन मानिए आप 2 रोटी की जगह पे 4 रोटी खा जाएंगे, इतनी टेस्टी बनती है ये। और ये देखिए इसका लुक भी आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और पता है बच्चे तो इसके बगैर कुछ खाते ही नहीं है, बस उन्हें आलू ही आलू चाहिए। तो यहाँ पे ये हमारी ट्रेडिशनल पूड़ी और पूड़ी के साथ ये गर्मा गर्म एकदम भंडारे वाली आलू की सब्जी तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ सपोर्ट करें, हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो में कोई कमियां रह गई हों फ्रेंड्स तो आप उसे भी कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं। आपका कीमती समय देने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।